चलिए बच्चों, नंबर 12 को क्लियर करने के बाद अब जो हम आगे का काम करने वाले हैं, that is a very interesting thing. We are going to understand the real logic behind the NPV. तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग, पूरे सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग पार्ट होने वाला है। मैं आपको लेके चलता हूँ लॉजिक ऑफ NPV में। कुछ चीज़ें यहाँ पे है वो वापिस आएगी। देखिए, लॉजिक ऑफ NPV के बारे में बात करते हैं। सपोज आपके पास एक बिजनेस है जिसका 5 लाख का इनिशियल Investment है एंड 1, 2, 3 एंड 4 इयर्स में आपके पास इतना पैसा आएगा। Suppose your discount rate is 10%, right. मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका जो डिस्काउंट रेट है वो डिस्काउंट रेट मान लो बच्चों हो गया है 10%। तो मैं उस 10% को भी आपके सामने लिखता हूं। ये रहा आपका डिस्काउंट रेट, बाकी कैरेक्टर्स बाद में आएंगे। मैं चाहता हूं कि आप इसका NPV find out करो, आप इसे डिस्काउंट करो और इसका NPV find out करो। देखिए, अगर मैं इसे डिस्काउंट करता हूं, तो मेरा NPV का जो फिगर आएगा वो पहले मैं लिख देता हूं 10% पे। I am sure आप भी ये कर पाएंगे। मैं फटाफट इसको कैलकुलेटर पे मेमोरी प्लस और मेमोरी माइनस का इस्तेमाल करके आपके लिए काउंट करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं सिग्मा DCF का भी एक्चुअली फिगर लिखूंगा जिससे आपको आइडिया आए। आप भी अपने हिसाब से वीडियो को पॉज करके राइट नोटबुक में NPV गिनिए, क्योंकि मैं मानता हूं कि NPV गिनना अब आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी टास्क है, राइट। देखिए, मैंने इसका सिग्मा DCF निकाला, सो समवेयर जो मुझे सिग्मा DCF मिला बहुत ही कम फिगर क्यों मिला, राइट। अब वीडियो को पॉज करके एक बार गिनिए, मैं सिग्मा DCF निकालता हूँ। बच्चों, एक सिग्मा DCF जो यहाँ पे आ रहा है मेरा, जो मैंने कैलकुलेटर पे गिना उसका फिगर यहाँ पे लिखता हूँ। तो sigma DCF at the rate of 10% का फिगर है 7,01,455। मैं इसे राउंड फिगर करूंगा। I am sure आपने भी ये सेम फिगर गिना होगा। तो देखिए, अगर मैं यहाँ पे NPV गिनता हूँ बिजनेस की, तो 7,01,455 में से अगर मैं 5 lakhs को माइनस करूँ तो नेचुरली NPV आएगी 2,01,454। This is the figure of NPV, right. हमने NPV को गिन तो लिया बच्चों। जब मैंने पहली बार CA के सिलेबस में इस NPV को गिनने की कोशिश की थी when I was in my CA inter, तब ये प्रेजेंट वैल्यू में पैसों को कन्वर्ट करने वाली बात एक प्रोसेस की तरह समझ में तो आ गई थी। I am sure आपको भी इस पूरे चैप्टर में प्रेजेंट वैल्यू हम कैश फ्लो की क्यों निकालते हैं एक प्रोसेस की तरह समझ में तो आ गया है, लेकिन एक्चुअल ये क्लियर नहीं होता कि NPV का मतलब क्या है। Still students are not so much clear, as to what actual NPV wants to say. और इसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपके सामने लेके आऊंगा। इस एग्जाम्पल को अगर आप एंड तक ध्यान से देखोगे तो बच्चों आपको ये क्लियर पता चल जाएगा कि NPV असल में होता क्या है, राइट। चलिए, मैंने NPV गिन के तो लिख दी, आपको मालूम है NPV कैसे गिनते हैं, वो टेबल आप बना सकते हो और NPV लिख सकते हो। अब मैं एक स्टोरी आपको सुनाता हूं। दो आदमी है, एक है mister Thakur. I am sure आप मिस्टर ठाकुर को आप जानते होंगे, शोले में इन्होंने आइकॉनिक एक्टिंग की थी, राइट। मान लो मिस्टर ठाकुर के पास पैसा है 5 लाख रुपया, लेकिन वो बिजनेस नहीं कर सकते, दो हाथ ही नहीं है तो क्या बिजनेस करेंगे, बिजनेस को हैंडल नहीं कर सकते। तो मिस्टर ठाकुर ने सोचा कि मैं एक काम करता हूं, मैं 5 लाख रुपीस को बैंक में रख देता हूं, बैंक एफडी की तरह, for the period of 4 years, for the period of 4 years. और 5 लाख रुपीस 4 इयर्स के बाद कितना हो जाता है वो आपको देखना है। You have to suppose that the interest rate which the bank is providing is 10%. So please listen to me carefully. हम अब तक जब NPV गिन रहे थे तो पैसों को फ्यूचर की डेट से प्रेजेंट में कन्वर्ट कर रहे थे, लेकिन इस बार जब मैं NPV गिन रहा हूं या मैं किसी अलग तरीके से एक प्रैक्टिकल लाइफ में बिजनेसमैन कैसे सोचता है वो आपको बताना चाहता हूं, तो मैं बिजनेस के पैसों को प्रेजेंट में नहीं फ्यूचर में ले जाने वाला हूं। एक बात आप समझिए, किसी भी आम इंसान के लिए फ्यूचर वैल्यू गिनना आसान है because he knows how to compute the interest in practical life, लेकिन उसको प्रेजेंट में कन्वर्ट करने की जैसे ही बात करते हैं ना, एक आम आदमी का दिमाग खराब हो जाता है। वो समझ नहीं पाता कि ये प्रेजेंट में कन्वर्ट करने क्या मतलब है। आज के पैसे की कल की वैल्यू उसे समझ में आती है कि भाई इंटरेस्ट लगेगा, लेकिन कल के पैसे की आज की वैल्यू बेचारे को समझ में आती नहीं है। तो हम एक आम आदमी की तरह अब यहाँ पे सोचने वाले। देखिए, मिस्टर ठाकुर के पास 5 लाख रुपया था, मैं यहाँ पे 5 लाख लिखता हूं। वो उसने 4 इयर्स तक इन्वेस्ट कर दिया एट the rate of 10%। उसने 4 इयर्स तक इन्वेस्ट कर दिया एट the rate of 10%। अब देखते हैं कि 4 इयर्स के बाद ये पैसा एग्जैक्टली कितना हो जाएगा। देखना ये है कि 4 इयर्स के बाद ये पैसा एग्जैक्टली कितना हो जाएगा। तो सिंपल कंपाउंडिंग करेंगे हम, 1.1 इंटू 1, 1 2 3 और 4 और इंटू 5 लैक्स करूंगा तो after 4 years this amount will become 7,32,050 rupees. क्या बन जाएगा बच्चों अमाउंट? 7,32,050 rupees. I am sure ये गिनना बहुत ही आसान है। If I just put it here the calculations you will get it in a better way. 5 lakh into 1.10 raise to 4, ये कंपाउंडिंग करेंगे तो आपको 7,32,050 का फिगर मिल जाएगा बच्चों। तो I am sure this is very easy for you.
अब हम देखते हैं एक दूसरा कैरेक्टर, ये है मिस्टर गब्बर, राइट। बहुत ही मेहनती आदमी है, ये बिजनेसमैन है, ये अलग अलग विलेजेस, अलग अलग गांव में जाके बिजनेस करते हैं, राइट। पहले उसने बिजनेस में Investment किया, उसने 5 लाख रुपए जो थे उससे घोड़े खरीदे, हथियार खरीदे, बंदूकें खरीदी, राइट। उसने लोगों की सैलरी के लिए पैसे रखे, उसने सांभा और कालिया को जॉब पे लगाया। And now after doing investment he is doing business and he likes to do business on the auspicious day of Holi. इसीलिए हमेशा पूछते रहते हैं कब है होली, होली कब है, right. You must have heard the iconic dialogue. तो देखिए यहाँ पे ये जो है वो बिजनेस कर रहे हैं, तो इनका 5 लाख रुपया तो पहले इनके हाथों से गया क्योंकि उसने घोड़े खरीद लिए, हथियार खरीद लिए, वर्किंग कैपिटल के लिए पैसा रखा। अब पहले साल के एंड में इनके पास 2 लाख रुपया आता है बच्चों। पहले साल के एंड में इनके पास 2 लाख रुपया बिजनेस की इनकम आती है। और ये भी बहुत चालाक है, बहुत ही स्मार्ट है, राइट। ये इस 2 लाख रुपीस को तुरंत री इन्वेस्ट कर देते हैं, ऐसा हमें मानना है। और री इन्वेस्ट कौन से रेट पे करते हैं? 10% पे ही करते हैं। So he can invest these 2 lakh for how much years? For 3 years, because he is getting this amount at the end of the first year. So now he can invest this amount only for the period of 3 years, 2, 3 and 4 years. So let's find out the future value after 3 years. So he is investing the amount for 3 years, 1.1 into 1, 1, 2 and 3 into 2 lakhs karunga. So his future value at the end of fourth year will be 2,62,200, right? Now he is getting 2,30,000 rupees at the end of the third year, and he can invest the same amount for 2 years, and the future value after 2 years for 2,30,000 will be 2,78,300. He is getting amount of 2,75,000 at the end of the third year, so he can invest the amount only for 1 year. So the amount will be after 1 year 3,02,500. I am sure you are getting the computations. ये future value मैं find out कर रहा हूँ invest करने के बाद की after 4 years, तो मैं FV4 लिख सकता हूँ इसे। एंड लास्ट ईयर में यानी कि फोर्थ ईयर के एंड में गब्बर जी को 1,80,000 मिलेंगे। He can not invest it because 4 year के एंड में ही उसको सब काउंटिंग करनी है। So he will be getting 1,80,000 rupees only. अब देखना है कि टोटल पूरा बिजनेस किया, मेहनत किया, कैश फ्लो कमाया, कैश फ्लो को भी वापस री इन्वेस्ट किया, ये सब कुछ करने के बाद क्या मिलता है गब्बर सिंह जी को 4 साल के बाद, वो हमारा बहुत ही ज़्यादा चर्चा का विषय है बच्चों, राइट। तो मैं यहाँ पे इसे अगर सब कुछ ऐड कर दूं तो मुझे मिल जाएगा 10,27,000। क्या मिल जाएगा बच्चों? 10,27,000। ये मिल रहा है 4 ईयर के बाद मिस्टर गब्बर को।
आपने देखा तो ठाकुर साहब को 7,32,050 मिला था फ्यूचर में, एंड गब्बर जी ने बिजनेस किया तो उनको 10,27,000 मिला। Let's try to find out कि गब्बर सिंह जी को एक्स्ट्रा कितना मिला। I am just finding the difference between the two, right? I am just finding the difference between the two. The difference is 2,94,950. ये गब्बर सिंह जी को एक्स्ट्रा मिल रहा है ठाकुर जी के मुकाबले। अब देखिए ये जो कंप्यूटेशन यहाँ पे है, I am sure computation आप समझे होंगे। दो तरीके हैं, या तो आप प्रोजेक्ट में पैसे लगाइए या तो बिजनेस में पैसे लगाइए। लेकिन बिजनेस में पैसे लगाने के बाद जो पैसा आपको वापस मिल रहा है, राइट, उस पैसे को भी आप री इन्वेस्ट कर दीजिए। अगर आप उस पैसे को री इन्वेस्ट करोगे तो जो टोटल फ्यूचर वैल्यू आपको मिलेगी वो फ्यूचर वैल्यू लेके आ गए। फिर उन दोनों फ्यूचर वैल्यू का डिफरेंस निकाला। सिंपली स्पीकिंग मैंने यहाँ पे NPV कहीं नहीं गिनी, ना मैंने कोई प्रेजेंट वैल्यू किया, ना मैंने कोई अमाउंट को कहीं पे भी कोई डिस्काउंट किया है, ऐसा कुछ भी यहाँ पे किया नहीं गया। फिर भी आप देखिए एक आम आदमी के तरीके से जो कि फ्यूचर वैल्यू गिनना जानता है वो समझ गया कि पैसे को एफडी में या वन टाइम Investment में 10% पे लगाने की बजाय अगर उसको बिजनेस किया जाए तो आपको उम्मीद से भी बढ़ के रिटर्न मिलेगा। ये जो 10% रिटर्न मिलता तो आपका पैसा सिर्फ 7,32,050 होता, लेकिन आपको तो जो पैसा मिला है वो 2,94,950 एक्स्ट्रा मिला है बिजनेस करके। तो बच्चों मैं आपको यही समझा रहा हूं कि जब आपकी NPV पॉजिटिव आती है, ये देखिए आपकी NPV पॉजिटिव आई थी जब हमने पहले गिनी थी, तो NPV पॉजिटिव का मतलब क्या होता है कि आपको उम्मीद से कुछ बढ़ के मिलता है। NPV पॉजिटिव का मतलब क्या होता है बच्चों, आपको उम्मीद से कुछ बढ़ के मिलता है। लेकिन सर एक बात समझ में नहीं आई, यहां पे जो उम्मीद से बढ़ के वाला फिगर आया वो 2,01,454 आया, और यहां पे हमने फ्यूचर वैल्यू की काउंटिंग की तो Investment में जो एक्स्ट्रा फिगर मुझे आया उम्मीद से बढ़ के वाला वो 2,94,950 का फिगर आया। ऐसा क्यों हुआ? क्या फ्यूचर वैल्यू गिनने वाला इंसान NPV का फिगर नहीं ला सकता? The answer is absolutely ला सकता है। एक बात समझिए बच्चों, now this is a brilliant concept. ये अगर आपको समझ में आ गया बच्चों, आप यूं समझो कि the day is completely used in a better way and your level in finance have increased. You will not only be following the procedures given in the book, rather than that you will be getting the real idea behind the concept, right? So ये जो है ना NPV हमने गिना है बच्चों, वो तो प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स में होता है, you know it, क्योंकि हम इसके अंदर प्रेजेंट वैल्यू ही तो निकालते हैं और फिर सिग्मा DCF जो होता है उसमें से इनिशियल Investment को माइनस करते हैं, तो ये प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स में है। जबकि ये जो 2,94,950 है वो मेरे बच्चों फ्यूचर वैल्यू के टर्म्स में है। तो दोनों एक जैसा ही, खाली दोनों का समय अलग अलग है। ये ब्लू कलर, ये व्हाइट कलर का जो फिगर है 2,01,454, ये प्रेजेंट वैल्यू में है, और उसी का जो फिगर है फ्यूचर वैल्यू का वो है 2,94,250। इन नटशेल में कहना ये चाहता हूं कि अगर आप ये 2,94,950 की प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हो, सुनना मेरी बात, अगर आप ये 2,94,950 की प्रेजेंट वैल्यू निकाल देते हो तो वो प्रेजेंट वैल्यू का फिगर 2,01,454 या उसके थोड़ा सा आसपास ही आएगा। पॉइंट की वजह से एरर्स थोड़ी बहुत आती रहती है। चलिए इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालने की ट्राई करते हैं। How we can find out. So 2,94,250 को डिवाइड करना पड़ेगा 1.10 रेस टू 4 से। चलिए इसको एक बार सॉल्व करते हैं। 1 डिवाइडेड बाई 1.14 टाइम्स आप इक्वल टू करेंगे तो आपको मिलेगा 0.6830। अगर divide 294,250 divide equal to press करोगे तो मेरे बच्चों जो आपको आंसर मिलेगा वो आंसर मैं आपको बताता हूं। 1 डिवाइड बाई 1.1, 1 2 3 और 4 इंटू एक्चुअली करना है आपको 294,250, ये आपका आंसर आ जाएगा बच्चों। आप देखेंगे तो 2 लाख, क्या आंसर आता है, 2,00,977 आपका आंसर आता है। आप कहेंगे sir there is a difference, यहां पे आप देखेंगे तो कुछ और ही आया और यहां पे आप देखेंगे तो कुछ और ही आया। देखो थोड़ा सा फर्क आता है, जब हमने NPV गिनी थी तब कितने पॉइंट्स लिए थे और जब NPV ये फ्यूचर वैल्यू गिनी थी तब कितने पॉइंट्स लिए थे, उसकी वजह से थोड़ा बहुत फर्क आता है। जैसे यहाँ पे भी हमने ये जो फिगर था 732.50 उसको भी हमने राउंड फिगर कर दिया था बच्चों। एक यहाँ पे बच्चों लिखने में एरर हुई है इसलिए आंसर में थोड़ा सा फर्क आ रहा था। ये 2,94,950 लिखना पड़ेगा मुझे, यहाँ पे मैंने गलती से 250 लिखा था। अब देखो डिवाइड करके अगर देखेंगे ना तो एग्जैक्ट आपका आंसर आ जाएगा, that is 2 lakh. आप भी अगर डिवाइड करके देखें तो 2,01,454 का आपका एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा बच्चों। अगर आप सही लिखेंगे तो आंसर भी एकदम सही ही आएगा। क्या आपको ये जादू पता चला बच्चों कि NPV का रियल मीनिंग क्या होता है? I am sure आप समझ पाए होंगे कि यहाँ पे यहाँ पे NPV का रियल मीनिंग क्या निकला। हम NPV को इस तरीके से भी गिन सकते हैं। देखिए मुझे कहीं पे भी बहुत सारी प्रेजेंट वैल्यू को गिनने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो NPV जो होता है ना, वो उम्मीद से बढ़ के जो पैसा मिलता है उसकी प्रेजेंट वैल्यू होती है। Please listen to me carefully. वैसे NPV का फिगर एक तरह का इल्यूजन ही हो गया, आपको कभी भी फ्यूचर में 2,01,454 एक्स्ट्रा मिलेगा ऐसा होने ही नहीं वाला है। ये जो पैसा एक्स्ट्रा मिल रहा है वो एक्चुअली रियल जो पैसा एक्स्ट्रा मिलेगा फ्यूचर में 2,94,950 उसकी प्रेजेंट वैल्यू है। चलिए NPV को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए NPV को मैं कुछ इस तरीके से भी बता सकता हूं। हमारे ठाकुर साहब ने मान लो इन्वेस्ट किया था, and investing is like आप जैसे किसी एक सीड को प्लांट कर रहे हो, सीड को प्लांट करोगे तो सीड ग्रो करेगा। हमारे ठाकुर साहब ने एक सीड ग्रो किया, 5 लाख रुपये इन्वेस्ट किए, 5 लाख का Investment करने के बाद उनका Investment ग्रो किया और कुछ इस हाइट का पेड़ बना। हमारे गब्बर साहब ने भी पैसे को इन्वेस्ट किया लेकिन बिजनेस में इन्वेस्ट किया, तो उन्होंने भी 5 लाख इन्वेस्ट किया और उनका इतना पेड़ बना, यानी कि इतना पेड़ उनका ग्रो हुआ, राइट। अब आपको बात यह समझनी है कि जो भी एक्स्ट्रा मिला है गब्बर साहब को ठाकुर साहब के मुकाबले, वो जो फिगर है बच्चों वो Net Present Value यानी कि NPV का फिगर है। सो NPV का मीनिंग क्या निकलेगा? NPV is return over and above the desired rate of return और अ डिस्काउंट रेट। हमारा डिस्काउंट रेट अगर 10% था तो 10% तक तो रिटर्न इतना ही मिलता जितना किसको मिला था, ठाकुर को मिला था। लेकिन गब्बर ने जब पैसा लगाया, और एक बात का ध्यान रखना, आप एक बहुत ही अच्छा एजम्पशन भी यहां पे सीख रहे हो कि जो भी कैश इनफ्लो आएगा, राइट, जो भी कैश फ्लो आएगा वो कैश फ्लो को क्या करना पड़ेगा, cash flows are reinvested at discount rate. इस बात को तो आपको ध्यान में रखना ही पड़ेगा। अगर आप इस एजम्पशन को फॉलो नहीं करते हो तो बच्चों NPV का पूरा कंसेप्ट बिगड़ जाएगा, राइट। सो गब्बर जी ने जो पैसा उसको मिला था, उस पैसे को अगर आप देखेंगे, वापस जाए पीछे हम, तो री इन्वेस्ट किया था। कौन से रेट पे री इन्वेस्ट किया था? एट the rate 10% पे उन्होंने री Investment किया था। और फिर दोनों की फ्यूचर वैल्यू का जो कंपैरिजन हमने किया, गब्बर जी को जो पैसा ज्यादा मिला, राइट, उसी पैसे की जो प्रेजेंट वैल्यू है वो बच्चों होती है NPV. So I am sure आप बच्चों समझ रहे हैं कि NPV का क्यों मैं ऐसा मतलब पूरे लेक्चर में कहता रहता हूं कि NPV जो होती है वो आपको उम्मीद से बढ़ के मिला हुआ रिटर्न होता है बच्चों। सो देखिए हमने काफ़ी कुछ इस चैप्टर के अंदर सीखा, काफ़ी सारे पॉइंट्स हमने सीखे। लास्ट में एक बहुत ही अच्छा पॉइंट मैंने आपको बताने की कोशिश की जो कि था हमारा कि NPV का रियल लॉजिक क्या होता है। आपको जान के खुशी होगी बच्चों कि इसी के साथ हमारा जो ये चैप्टर है कॉस्ट Capital Budgeting या तो Investment Decision का, वो बच्चों यहाँ पे होता है खत्म। तो ये चैप्टर का यहाँ पे एंड होता है। I am sure बच्चों बहुत ही अच्छा चैप्टर आपको लगा होगा, आपने मेरे साथ साथ प्रैक्टिस की होगी। तो अब एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन अगर इस चैप्टर में से आएगा तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। Thank you very much for watching this video.